साहरनपूर से एक दिल दहला देने वाला समाचार सामने आया है जहां इसलामी तालीम के नाम पर मौला ना मासूम बच्चियों का दुशकर्म करता था टीचर की हरकतों से परिशान होकर 14 साल की लड़की ने मां से कहा मैं सर से नहीं पढ़ूँगी सर गंदे हैं बैट टच करते हैं बैटी की बात सुनकर मा के होश उड़ गए महिला तुरंट अपनी बैटी के साथ थाने पहुँची और टीचर के खिलाफ मामला दर्ज करवाया पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है मामला जिले के थाना सदर बाजार का है परिजनों ने बताया कि हम बैटी को टीचर के भरों से छोड़ देते थे कि वो उसे पढ़ाएगा अच्छी तालीम देगा लेकिन टीचर ने बच्ची के साथ गलत काम किया गंदी हरकते की पीडिता की माने बताया कि बेटी को पढ़ाने के लिए घर पर टीचर आता था एक दिन बेटी ने रोते हुए पढ़ने से मना कर दिया उसने कहा मैं सरसिक नहीं पढ़ूँगी इस पर मैंने कारण पूछा तो उसने बताया टीचर गंदे हैं वो पढ़ाने के बहाने ग झाल